नमस्कार दोस्तों, आप सभी का स्वागत है, मोस्ट वेलकम. शादी के बाद परेशान रहते हैं ये लोग। मैं उन लोगों की बात कर रहा हूं जिनकी हथेली पर कुछ ऐसी रेखाएं हैं जो अंकित हो जाती हैं, तो ऐसे लोग विवाह के बाद परेशान रहते हैं, कई तरह की परेशानियों से घिर जाते हैं, जिनके लिए विवाह कष्टकारी रहता है। जीवन साथी प्रॉपर तरीके उनके मेल का नहीं मिलता और कई सारी परेशानियां से जूझना पड़ता है। विवाह के बाद बहुत ही कष्ट उठाते हैं ये लोग जिनकी हथेली पर कुछ ऐसी रेखाएं यदि अंकित हों। उन रेखाओं के बारे में मैं आपको डिटेल से बता रहा हूं। दोस्तों, यहां पर विवाह रेखा को लेकर के हम जानकारी प्राप्त करने वाले हैं, क्योंकि विवाह से संबंधित जो भी जानकारी है वो विवाह रेखा ही देगी। पामिस्ट्री के अकॉर्डिंग विवाह रेखा की बनावट, विवाह रेखा की स्थिति, विवाह रेखा का लंबा होना, छोटा होना, चौड़ा होना, पतला होना, ये रेखा संकेत देती है अलग-अलग प्रकार के वैवाहिक जीवन से संबंधित शुभ या अशुभ फलों को लेकर के। लेकिन विवाह रेखा इस बात का भी संकेत स्पष्ट रूप से दे रही है कि किन व्यक्तियों का अच्छा जीवन हो जाता है विवाह के पश्चात और किन व्यक्तियों के लिए शादी विवाह अभिशाप हो सकता है, कष्टकारी हो सकता है, परेशानी भरा हो सकता है, या फिर ये दाम्पत्य जीवन धनहीन हो सकता है। कई तरह की परेशानियां दिखाई देती हैं। उन्हीं में से एक बिंदु पर मैं यहां चर्चा कर रहा हूं कि शादी के बाद कष्टकारी परेशानी पूर्वक समय होता है इन लोगों का। किन लोगों का? यदि दोस्तों विवाह रेखा, आपको पता है बुध पर्वत के नीचे, मंगल और बुध पर्वत के बीच में यहां पर हृदय रेखा के साथ में यहां पर विवाह रेखा होती है। ये विवाह रेखा यदि मोटी हो किसी स्त्री या पुरुष के, स्त्रियों के लेफ्ट हैंड की विवाह रेखा और पुरुषों के लिए राइट हैंड की विवाह रेखा को देखना जरूरी है। यदि ये विवाह रेखा जो आपको यहां पर दिखाई दे रही है, ये विवाह रेखा यदि मोटी हो, बहुत ज्यादा मोटी लकीर हो और भद्दी सी दिखाई देने वाली, मोटी भद्दी सुंदर ना हो, ऐसी कुत्सित रेखा, कुत्सित भी कह सकते हैं जिसका रूप नहीं, सौंदर्य नहीं, जो अच्छी न दिखाई देने वाली रेखा, क्योंकि रेखाएं हथेली पर वो रेखाएं बड़ी सुंदर लगती हैं जो स्पष्ट रूप से एक ही कार मतलब एक लाइन में चलती हुई और सुंदर हो, हल्की गुलाबी कलर की हो और बहुत न गहरी न हल्की, इस तरह की रेखाएं बहुत सुंदर और अच्छा फल देती हैं, चाहे वो कोई भी रेखा हथेली पर हो। तो उसी तरीके से उदाहरण के तौर पर विवाह रेखा यदि इस तरीके से ना होकर के मोटी हो, भद्दी हो, पतली हो, कुत्सित होती हुई दिखाई देती है और इस विवाह रेखा को कुछ लाइंस, कुछ ऐसी पतली लाइंस आते हुए यदि काट रही हो क्रॉस में या फिर गुणा के टाइप में, ऐसी स्वल्प सरल पतली रेखाओं के द्वारा यदि किसी स्त्री पुरुष की विवाह रेखा यदि कटी हुई हो क्रॉस में या फिर गुणा के आकार में या जाल के आकार में कट रही हो, तो ऐसे स्त्री या पुरुषों को विवाह करना या विवाह के उपरांत जो जीवन है वो बहुत ज़्यादा कष्टकारी होता है, संघर्षपूर्ण होता है, परेशानी पूर्वक हो सकता है और कई तरह की परेशानियां देखने को मिलती हैं। ये परेशानियां कलह कलह के रूप में भी हो सकती हैं, ये परेशानियां आपस में अंडरस्टैंडिंग ना होने की भी हो सकती हैं, मिसअंडरस्टैंडिंग को बढ़ावा दे सकती हैं, ये परेशानियां धन रूप से किल्लत भी पैदा कर सकती हैं, ये परेशानियां पति या पति पत्नी के स्वास्थ्य को खराब रख करके आपको कुल मिलाकर के वैवाहिक जीवन में दोष और कष्टकारी बनाती है। तो इस तरीके से पामिस्ट्री बताती है कि किन का, किन लोगों का वैवाहिक जीवन विवाह के उपरांत परेशानी पूर्वक रहता है और वैवाहिक जीवन अस्त व्यस्त बना रहता है। इस तरह की पामिस्ट्री की और भी वीडियोस देखने के लिए हमारे इस चैनल को लाइक कर दीजिए, अन्यों को वीडियो शेयर कर दीजिए और हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि इस तरह की वीडियोस हम अपलोड करते रहते हैं। Thanks for watching this video. Radhe Radhe, जय श्री कृष्णा।